आओ लोट चले गाउं की और प्रकरती की और गाउंवाणी स्टूडियो के रईवार विसेश कारिक्रम में आज युवा जागरती संस्थान की टीम प्रगति सील किसान रिसी राज यादव जी जो बूचियास के पास में लगभग डेड़ हैक्टियर में यह उन्होंने केले क जो पोधे लगाए हैं और इन्होंने MP से यह कहते ना कि खेती में अगर नवाचार करने की अगर जुनून हो तो व्यक्ति हर असंभव काम को भी संभव बना सकता है इसी प्रकार के प्रगतिसील किसान रिसी राज यादव जी के फार्म हाउस पर हम यहां पर है और उन्हों हैं और साथ में उन्होंने नवाचार करते हुए और यह एक प्रगतिसील किसान के तोर पर एक पहला एक नया नवाचार इन्होंने यहां इस्थापित किया है आप देख रहे हैं कि दूर दूर चारों तरफ की जो बाउंडरी है उसके उपर उन्होंने नेपिरियर घास को लगाया है जो ना सिर्फ इसे हवा के वेग से बचाने का काम करेगा साथ में यह जो अंदर जो पोदे हैं उनकी सुरक्षा के लिए भी यह उपियोगी है तो इसी प्रकार का एक यह जो नवाचार करते हुए इन्होंने अपने फार्म हाउस पर लगभग डेड़ हेक्टिय भूमी में यानि तकरीबर साड़े पाच बीगा जमीन के अंदर रिसी राज जी ने यह नवाचार किया है हम आपको दिखा रहे हैं कि दूर दूर तक यह केले के पोधे आपको यहां पर नजर आ रहे हैं इन्होंने इसे ड्रिप इरिगेशन के साथ में कम पानी में और यह प्रियंट घास को लगाया जो कि इसे हवा के वेग से बचाने के साथ साथ एक सुरक्षा का काम भी यहां पर कर रही है तो प्रगति सील किसानों का यह नवाचार देखकर हमें ऐसा प्रतीत हो रहा है कि बानसूर की धरा पर भी हमें MP जैसे जो केले के जो पोधे हैं वो रिसी राज जी के मुझसे भी सुनेंगे कि उन्होंने किस प्रकार इस नवाचार को किया उन्हें यह प्रेड़ना कहां से मिली तो हम प्रगति सील किसान रिसी राज जी का स्वागत करते हैं नमस्कार रिसी राज जी हम जानना चाहेंगे कि यह जो खेती में जो आपने किसान पाट साला के जरी करी दें उनहीं की गाइडलाइन के अनुसार यह लगाएं तो आपको यह नवाचार करने की प्रेड़ना किस प्रकार आई और आप क्या सोच रहे हैं कि यह आने वाले एक से दो साल में आप को यह जो साड़े पाँच में जो आपने लगभग के पोदे लगाये लगबग क कितने पोदे आपने लगाये है यह मतलग क्या है इसमें अblesama प्रम्प्रागत किर्शी तो हमने केले को चुना कि यह बारों मैने लगाया जाता और बारह मैने इसकी विक्री होती पिर कली एक ऐसा ही फल है जो बारह मैंने ठेलीप ठीका रहता है बिल्कुल सही का आपने तो इसमें आपने मल्टी क्रोपिंग को भी चुना है नीचे आपने टमाटर और हमने देखा कि आपने मूली भी लगा रखी लगाई है जिसमें मैंने 40,000 की तो मूली बेस दी बहुत बढ़िया देखो आपने सुना कि मात्र ऊपर की और पेड बढ़ रहे हैं बिल्कुल यह तामाटर भी हमने देखें कि पूरा सुरवाती चरण में है अब हम यह जानना चाहेंगे कि लगबग कितने पोधे आपने यहां पर लगाएं यह तीन अजार पोधे आपने लगाएं लाइन शे लाइन इनकी 5 फूट है और पोधे से पोधे 9 फिट जिग-जैक पर जिग-जैक पर नाली कि अकोर्डिंग आपने इसको पूरा मेजरमेंट के about निजरमेंट के कुपलीट पूरा का पूरा प्लांटेशन किया है तो मार्केट लिंगेज वगेश के लिए किस तरीके से आपका किसी पार्ट साला से तायब है या कैसे कि सान पार कि उसके अनुसार चलना पड़ता है तो इनमें कोई कीट नासक दवाईयां इस तरह का खुछ तो नहीं रहता है ज्यादा कीट ना सक आते नहीं है इसमें यह आता है जैसे फंगस आ गई या स्यम्व आगया यह आते हैं इसके वह ग्राफ जब अपन नजदी की ग्राफ लेते इसका जो ठंडी हवाएंगी उनकी रोक थाम के लिए बिल्कुल में गरम हवाए जो लू चलती है ना उससे चीलियों में चीलिंग एंजरी आने का खत्रा रहता है तो यह चीलिंग एंजरी के बचाव के लिए नेपियर गास बाउंडरी पर चार उतरफ ऐसी लगाई है नह अब यह भी प्रतीत हो रहा है कि निश्चित रूप से किसान अपने दिवारों के पास-पास इसको लगा के और कैसे आगे बढ़ा सकता है तो यह थे प्रगति सील किसान रिसी राज जी जो बानसूर में पहले प्रगति सील किसान है जिन्होंने अपने यहां पर डेड़ है इन्होंने केले की फसल लगाई है और प्रंपरागत तरीके की खेती के बजाए उन्होंने नई क्रोप को हमारे बानसूर में मल्टी क्रोपिंग के साथ इंटिट्यूज किया है तो अगे हम आपको दिखा रहे हैं पूरा का पूरा इनका यह जो खेत है वह लगबक साड़े इस तरीके का यहां पर प्रतीत हो रहा है और यहां देखे इन्होंने अच्छा टमाटर का इनके यहां पर प्रोडेक्शन हो रहा है तो इस प्रकार किसान एक ही समय में और मल्टी प्रोक्रोपिंग के माद्यम से कैसे उत्पादन प्राप्त कर सकता है। पर अपने फार्म पर यूज किया है तो आप भी इस प्रकार का नवाचार देखने के लिए यहां पर आ सकते हैं। और हमारे प्रगतिसील किसान रिसीराज जी का भी कहना है कि वो खेती में नवाचार करके और कुछ ऐसा अपने छेत्र में करना चाह रहे थे कि जो ऐसी फसल जो वर्स भर चलती रहे और वर्स भर विक्री होती रहे और के लिए तो हर पूरे के पूरे 12 महीने तक खाने के लिए उपलब्द रहते हैं। और मार्केटिंग भी कोई दिक्कत नहीं होती है। आसानी से आप उसके लिए मार्केटिंग लिंकेज भी आपको आसानी से अवेलेबल हो जाते हैं। तो आप आकर इनके फार्म हाउस पर विजिट कर सकते हैं। यह पूरा का पूरा साड़े पांच भीगा लगबग डेड़ हैक्टियर का यह पूरा खेत आपने इस वीडियो में देखा। हमें आज अपने गावाणी स्टूडियो के खेती किसानी कारिक्रम में और विशेशकर हमारे रिसी राज जी के फार्म हाउस पर आकर यह वीडियो सूट करने में काफी अच्छा लगा। और हमने भी प्रतीत किया कि अगर किसान चाहे और अपने इरादों में अगर ठान ले तो असंभव को भी संभव बना सकता है। जैसी क्रोप की कलपना नहीं कर सकते थे हम अपने इस छेत्र में उस क्रोप को उन्होंने ना सिर्फ लगाया है इतने स्रेश तरीके से उन्होंने इसे आगे भी बढ़ाया है। तो रिशिराज जी चलते चलते हम आपसे एक संदेश जो किसानों को आप देना चाहें तो आपसे जानना चाहेंगे। मैं यही संदेश देना चाहता हूं प्रते किसान को कि किसान यह जो लगाए खेती करे कोई नई खेती करे तो उसमें बेजिज़ा को करके करना चाहिए उसमें अगर मन ऐसा कर लिया कि यह पता नहीं होगी या नहीं होगी लेकिन मन में अगर ठान लिया जिग्यासा होगी तो क कोई भी ऐसी फसल नहीं है जो की हो सकती है बहुत अच्छा लगा और इसी प्रकार की नई प्रगति सील किसानों की रोचक कहानियों के साथ अगले सब्सक्राइर से रूबरू होंगे तब तक के लिए आप से विदा चाहेंगे और रहे प्रगति और सोलर एनरजी का उप्योग करने के लिए प्रेडित किया है तो हम राम सिंग जी नमस्कार और हमारे गाउवाणी स्टूडियो के चैनल पर आपका स्वागत है और हम जानना चाहेंगे कि सर यहां पर बहुत अच्छा राज जी ने यह सेटप बनाया हुआ है और आपने इनको बहुत अच्छा स्ट्रेक्टर यूज में इनको दिया है तो मैं जानना चाहूंगा कि इसको देखकर आप क्या सं लगा करके पाण की कमी को देखते हुए अच्छा काम किया है और इसने जितने मेनत किये हमें बहुत खुसी है और हम इसको अमेसे प्रणा देते रहें और उठाता रहेगा इसको बिल्कुल वह तो देख रहे हैं कि सर कितना अच्छे तरीके से इन्होंने पूरे डेड़ है सब्सक्राइब को मैनेज किया है और यह जो नेपेरियन घास है उसकी ग्रोथ से भी नजर आ रहा है कि यह पूरे हर पेड़ के साथ इन्होंने एक सुरक्षा चक्र के तरह काम किया है तो यह जो केले का जो उत्पादन का तरीका था इसकी खेती करने का आइडिया है यह दोवाय नहीं मिल पाई तो हमने इनका मनोबल कमजोर नहीं होने दिया हमने चाहा कि जितना हो सके आप मनोबल रखो सो परसेंट आपका सब्सक्राइब करके दिखा दिया दिलकुल और आप हमें भी एहसास हो गई कि हमें अच्छी प्रोग्रेस मिलेगी निसीत रूप से सर जिस तरीके से आपने यह मेहनत की है और तीन हजार के लगबग इन्हों ने बताया कि यहां केले के पोदे लगाए हैं तो वाक्य में आने वाले एक साल में अच्छा प्रोड़क्शन इस फार्म से होने की उम्मीद है जो सेकंड नो मैंने के लोगों तक पहुंचाना चाहिए कभी किसान मेंद करने कभी निश्वल नहीं होता बहुत बहुत धन्यवाद सर और आप देख रहें कि इस प्रकार का नवाचार जो इन्हों ने यहां पर किया और दूर दूर तक आप देख रहें कि पूरा का पूरा यह इनका जो केले का जो पूरा फार्म हा जो इन्होंने आधुनिक और वेग्यानिक तरीके से इन्होंने यहां पर अपने भूचीवास इसके पास इनकोंने अपने डेड़ी हेक्टियर भूमी के ऊपर ये रिशी राजी जो इनके भाई हैं उनके फार्म हाउस के ऊपर ये पूरा का पूरा इस्थापित किया है तो हम फिर मिलते हैं इसी प्रकार की रोचक कहानी और एक ऐसे प्रगतिसील किसान के साथ तो आप इ इनसे जरूर जानकारी प्राप कर सकते हैं धन्यवाद